आम आदमी पार्टी का एक और फ्रॉड आया सामने। आरोपों में घिरी आम आदमी पार्टी की आरोपों की लिस्ट में एक और आरोप फिर हो गया है शामिल। नमस्कार दोस्तों, think tank पर आप सभी का स्वागत है। यूं तो आम आदमी पार्टी पर लगातार आरोप पर आरोप लग रहे हैं, तो आम आदमी पार्टी के लिए कोई बड़ी बात नहीं है कि एक और आरोप उनकी लिस्ट में शामिल हो रहा है, लेकिन महिला सुरक्षा को लेकर ये आरोप बहुत ही बड़ा है। दरअसल आम आदमी पार्टी द्वारा टैक्सी और इसके अलावा बसेस में लगवाया गया था एक ऐसा बटन जो जिसका नाम था panic button. यहाँ पर जो भी अगर किसी भी व्यक्ति को, किसी भी ऐसे कस्टमर को, यानी कि किसी भी सवारी को कोई प्रॉब्लम होती है, अगर उसे सुरक्षित महसूस नहीं होता है या फिर अन्य कोई भी ऐसी प्रॉब्लम होती है जिसमें वो बहुत ज्यादा पैनिक हो गया है, जिसकी वजह से उसको बहुत डर लग रहा है, तो वो इस panic button को दबा सकते हैं, जिसके बाद 10 से 15 मिनट के अंदर कंट्रोल रूम से यहाँ पर इनको सुरक्षा मुहैया मुहैया कराई जाएगी। लेकिन क्या हुआ जब ये panic button दबाया गया तो यहाँ पर Kejriwal सरकार की पूरी तरह से पोल खुल गई। दरअसल जो यहाँ पर पूरी मीडिया के सामने इन इसमें दो गाड़ियों की टेस्टिंग की गई जिसमें panic button लगा हुआ था। ramvir bidhuri जिन्होंने 30 से 35 मिनट तक ये बटन दबाया, लेकिन प्रतिक्रिया हुई कुछ भी नहीं। कहां पर मैसेज गया? क्या कंट्रोल रूम के पास कोई मैसेज गया था? ऐसा कुछ भी दिखाई नहीं दिया। पूरी मीडिया वहां पर मौजूद थी और दो गाड़ियों में ये टेस्ट किया गया, लेकिन रिजल्ट जीरो निकला। यहाँ पर तमाम तरह के सवाल अब यहाँ पर इन लोगों पर खड़े हो रहे हैं, क्योंकि ये जो panic button है 30 से 40 रुपए में इसको लगा दिया जाना चाहिए था, जिसके जो पैसे इन ड्राइवरों से लिए गए वो 9-9 हजार रुपए लिए गए। लेकिन आप तब चौंक जाएंगे जब आप सुनेंगे कि बस ड्राइवरों से तो इसकी जो पैसे लेने की संख्या थी वो हद ही पार कर रही थी। सालाना 22 से 30 हजार तक रुपए इन बस ड्राइवरों से लिए जा रहे थे। लूट खसूट ऐसी मचाई आम आदमी पार्टी ने कि लोगों की ना तो ये सोचा कि उनकी खून पसीने की कमाई है, ना ये सोचा कि किस तरह वो गर्मी हो सर्दी हो लगातार मेहनत करते हैं और एक एक पैसा जोड़कर वो अपने लिए पैसे इकट्ठे करते हैं। लेकिन यहाँ पर लूट खसूट का जो माहौल था आम आदमी पार्टी ने ऐसा बना दिया है कि इन्हें लोगों से कोई फर्क नहीं पड़ता। जनता भूखी मरे, जनता परेशान हो, इन्हें कोई मतलब नहीं है, इन्हें बस अपनी जेबें भरनी है। यही हुआ इस panic button के नाम पर, जो इसमें जो लगवाए भी गए ये आम आदमी पार्टी के ही private वेंडर से लगवाए गए, जिसमें भारी मात्रा में घोटाला किया गया, जिसमें जो आरोप लग रहे हैं वो ये है कि 700 से 800 करोड़ का ये घोटाला है, जिसमें जो panic button की कीमत जो ड्राइवर हैं, जो टैक्सी ड्राइवर है, उनके लिए नौ हजार रुपए और इसके अलावा बसों के लिए बाईस से तीस हजार रुपए इनसे वसूले जा रहे थे। लेकिन दोस्तों बात सिर्फ इतनी नहीं है, बात यह है कि यहाँ पर महिलाओं की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ हुआ है। महिला सुरक्षा के लिए ही इन लोगों ने इस पैनिक बटन की योजना को चलाया था, लेकिन क्या हुआ, ये पैनिक बटन तो काम ही नहीं कर रहा। अब सवाल इन लोगों पर उठ रहे हैं क्योंकि महिलाओं की सुरक्षा के साथ इन लोगों ने खिलवाड़ किया है। दरअसल यहाँ पर जो ये अब वो बोलते हैं ना कि खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, तो ये लोग भी कुछ, कुछ इसी तरह नजर आए। जैसे कि हमने देखा कि इस बात के बाद, इस कांड के बाद संजय सिंह ने एक press conference में अपना बयान भी दिया, जिसमें संजय सिंह ने साफ तौर पर बिना सर पैर की बातें कर डाली, सीधे सीधे BJP पर आरोप लगाया कि BJP तो महिलाओं की सुरक्षा चाहती नहीं है। अरे भाई, तुमसे सवाल किए जा रहे हैं कि तुम्हारा ये panic button काम क्यों नहीं कर रहा है, महिलाओं की सुरक्षा के लिए तुमने जो panic button लगाया है ये काम क्यों नहीं कर रहा है, कंट्रोल रूम कहाँ है, किस तरह उनके पास इंफॉर्मेशन जा रही है, पच्चीस से तीस मिनट के अंदर भी कोई सुरक्षा मुहैया क्यों नहीं कराई गई जब ये panic button दबाया गया। लेकिन तुम जो जवाब दे रहे हो उसका न सर है न पैर है, तुम बेतुक की बातें कर रहे हो, क्योंकि तुम कह रहे हो कि BJP महिलाओं की सुरक्षा के लिए कुछ नहीं कर रही, हमें रोक रही है। अरे भैया, तुमने जो किया है उसका जवाब तो दो, तुम दूसरी तरह की बातें क्यों कर रहे हो? और तुम वही काम, कुछ भी तुम्हें छींक भी आ जाए तो BJP ने तुम्हारे जुकाम किया है, तुम इस तरह की बातें कर रहे हो। खैर दोस्तों, इनकी बा, जो बातें ही है वो ही ऐसे होती है। अब देखिए, मनीष सिसोदिया की जो गिरफ्तारी हुई वो ही शरा, शराब घोटाले के मामले में, जमानत भी मिल नहीं रही है, इतने आरोप लग रहे हैं, उसमें कई सबूत मिल चुके हैं ईडी को, जिसकी वजह से आरोप भी, जो आरोप है वो लग रहे हैं, जिसकी वजह से जमानत भी नहीं मिल रही है। साफ तौर पर कोर्ट ये कह चुकी है कि ये जो व्यक्ति है ये पूरी तरह से सबूतों को मिटा सकता है और पहले भी ये कर चुका है, इसलिए इसको जमानत नहीं दी जाएगी। फिर भी ये लोग कहते हैं कि मनीष सिसोदिया तो अच्छी शिक्षा प्रदान कर रहे थे दिल्ली के बच्चों के लिए, अच्छे स्कूल बना रहे थे, इसलिए उन्हें गिरफ्तार किया गया है। अरे भैया, सबको पता है कि मनीष सिसोदिया क्यों गिरफ्तार हुए हैं। अब ये महिला सुरक्षा की जो बात कर रहे हैं वो भी सुन लीजिए। इन्हीं का जो नेता है अब्दुल रहमान, वो महिला सुरक्षा मामले में आरोपी नहीं है बल्कि दोषी करार दिया जा चुका है, जिसने एक स्कूल की प्रिंसिपल से बदतमीजी की, उसके साथ जो है बदतमीजी की, जिसकी वजह से इसको आरोपी बनाया गया था, जिसमें इसका दोष सिद्ध हो चुका है, इसका और इसकी पत्नी का। फिर भी लगातार आम आदमी पार्टी महिला सुरक्षा की बात कर रही है और अपने ऊपर जो आंच आती है अपनी करनी दूसरों के ऊपर थोपने का काम करती है। यही है आम आदमी पार्टी, करे को खुद और जो आरोप लगाए वो दूसरों पर लगाए। लेकिन यहाँ पर सीधा सीधा सवाल ये है कि तुमने जो ये जो ये panic button लगाया ये क्यों नहीं चल रहा है, इसका कंट्रोल रूम कहाँ है? और तुमने जो इतने जो 30 से 40 रुपए का panic button है वो तुम इतनी भारी कीमत में लोगों को बेच रहे हो, लोगों के खून पसीने की कमाई को तुम इस तरह अपनी अंटी में ले रहे हो। सवाल बहुत है, आरोप और अब आरोप भी बहुत है, लेकिन यहाँ पर Kejriwal सरकार कुछ भी जवाब दे, देना नहीं चाहती या फिर दे नहीं रही है, उन्हें मतलब सिर्फ अपने आप से है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए think tank.